हर घर की अपनी एक कहानी होती है। अब अगर इस घर की कहानी का संबंध देश के इतिहास से जुड़ा हो तो इसे जानने की जिज्ञासा होती है। ऐसा ही एक शहर है लखनऊ, जिसकी पहचान नवाबी ठाट-बाट व उसकी तहजीब व कोठियों से जानी जाती है। इन कोठियों की पहचान इनकी समृद्ध सांस्कृतिक, स्ट्रेटेजिक डिजाइन, कलात्मक नक्काशी के अलावा सामाजिक व संबंधित इतिहास से होती है। Glimpse on History have decided to present a documentary series on Lucknow की नवाबी कोठियां। ऐसी ही एक कोठी है दिलकश कोठी। नवाब शुजाउद्दौला सत्रह सौ चौवन में अवध के नवाब बने और सत्रह सौ पचहत्तर में निधन तक अपने पद पर रहे। फैजाबाद को उन्होंने अवध की राजधानी तब बनाया। सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर में अंग्रेजों से शिकस्त हुई। हार भुलाने के लिए तभी सरयू के तट पर कई एकड़ में आलीशान महल बनवाकर इसका नाम दिलकश रखा। करीब दस हजार वर्ग फीट में बने महल में बड़ा आंगन और दर्जनों की संख्या में आलीशान कमरे बने थे। भव्य दिखने वाली इमारत के चारों तरफ बाग और हरियाली थी। नवाब ने इसे अपना दीवान एक खास बनाया। इसमें पहली मंजिल पर वह खुद परिवार के साथ रहते। नवाब शुजाउद्दौला को अपनी इस इमारत पर बड़ा नाज था। शुजाउद्दौला के फैजाबाद में दिलकश निर्माण कराने के छत्तीस साल बाद अठारह सौ में नवाब सादत अली खां द्वारा लखनऊ में बनवाए गए महल पर इसी नाम से भव्य एक और दिलकश महल बनवाया। असल में यह महल अंग्रेजी बारोक शैली में बने अठारहवीं शताब्दी के घर का अवशेष है। डिजाइन इंग्लैंड के नॉर्थम्बरलैंड में सीटन डेलावल हॉल से आश्चर्यजनक रूप से मिलता जुलता है। इसे सत्रह सौ इक्कीस में सीटन डेलान में बनाया गया था। ब्रिटिश हुकूमत को ये बात सबसे ज्यादा नागवार लगी। अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों की तोपों के गोलों ने उन्हें बेरहमी से तहस नहस कर डाला। आज स्मारक के रूप में इसकी कुछ टावर और बाहरी दीवारें बची हैं। नवाब शुजाउद्दौला ने अपने आलीशान महल के बगल ही अपनी चहेती बेगम उम्मत उल जोहरा का महल भी बनवाया और इसका नाम रखा मोती महल। मंशा थी कि वह अपनी चहेती बेगम के हर समय करीब रहें। मोती महल में उनकी बेगम और उनकी खिदमतगार रहती थी। उम्मत उल जोहरा को नवाब ने बहु बेगम नाम दिया। बाद में वह इसी नाम से जानी गई। बहु बेगम और नवाब शुजाउद्दौला के दौर में नवाबी हुकूमत ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ अंदरूनी तौर पर मोर्चे खोले रखा और स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की खुलकर मदद की। अंग्रेज गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स इससे बेहद नाराज हुआ और उसने आसिफुद्दौला के साथ मिलकर बहु बेगम के खिलाफ हमला बोल दिया।
उस वक्त बहू बेगम और बेटे आसिफुद्दौला के बीच संबंध बेहद खराब हो चुके थे। इसी वजह से आसिफुद्दौला ने अंग्रेजों की मदद की। मोती महल के करोड़ों के खजाने को हड़पने के लिए उसने मां से दुश्मनी मोल ली। बदले हालात में जब बुरा वक्त आया तो अपने बेटे आसिफुद्दौला को संपत्ति देने के बजाय ईस्ट इंडिया कंपनी सरकार को अपना वारिस बना दिया। बदले में वजीफे की कुछ रकम निश्चित रखी, जिससे दोनों महलों का खर्च चल सके, नियमित मरम्मत हो सके। जब यह महल अंग्रेजों के पास आया तो उन्होंने नवाबी नाम मिटाते हुए इसे अफीम कोठी बना दिया। यहाँ से अफीम की खरीद फरोख्त होती। आज़ादी के बाद यह महल नारकोटिक्स डिपार्टमेंट के पास रहा।